यदि छः वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन के तीस परसेंट के बराबर है, तब ब्याज और मूलधन कितने समय बाद बराबर होंगे? यहाँ पे मूलधन और समय दोनों बराबर कब होगा, ब्याज और मूलधन कितने समय बाद बराबर होगा, ये बताना है। तो यहाँ छः वर्ष दिया हुआ है, साधारण ब्याज तीस परसेंट है, तो मान लेते हैं मूलधन बराबर, तो मूलधन हमको मान ला है, तो मूलधन बराबर मान लेते हैं सौ, यहाँ अपने से मानना है, और ब्याज हमको दिया हुआ है, ब्याज तो ब्याज बोल रहा है तीस परसेंट, तो हम माने हैं मूलधन सौ, तो सौ का तीस परसेंट, तो सौ का तीस परसेंट तीस होगा। अगर निकालना नहीं जानते हैं तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, सौ इंटू तीस बटा सौ, यहाँ से काटिएगा तीस, तो ये इस पे हम निकाले हैं तीस परसेंट के हिसाब से। तो अब यहाँ फॉर्मूला होता है साधारण ब्याज बराबर, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट पुट करते हैं, थर्टी इक्वल टू मूलधन कितना है सौ, दर कितना है आर, आर तो हमको निकालना है यानी समय, और टाइम छः वर्ष बट्टा सौ, ये से कट गया छः से तीस, पाँच बार में, यानी आर बराबर पाँच परसेंट। अब बोल रहा है इसको तीस परसेंट है, ब्याज तीस परसेंट है, मूलधन सौ है, तो तीस ब्याज तीस है, तो हमको तो बराबर करना है ना, समय को बराबर करना है, यानी कि हमको समय को बराबर करना है, कितने समय में, कितने समय बाद बराबर होगा, तो उसके लिए हमको सौ पर भी तो निकालना होगा तभी तो बराबर होगा। इसलिए इसको बराबर करने के लिए यहाँ पे ब्याज सौ बराबर वही वाला फॉर्मूला लगेगा, ब्याज बराबर मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ। तो यहाँ पे मूलधन तो सौ हो जाएगा क्योंकि सौ पर ही निकाल रहा है, यहाँ पे ब्याज निकाल गया, ब्याज के बराबर यहाँ सौ हो गया क्योंकि यहाँ पहले बार तीस में निकला था, अभी सौ में निकाल रहे हैं। दूसरा आर हमको दिया हुआ है, निकाल लिए यहाँ पाँच परसेंट, फाइव हो गया। समय, समय तो हमको नहीं मालूम, ये तो इसके बारे में था, तो इसलिए यहाँ टी रहेगा बराबर सौ, ये जीरो ये ख़त्म, पाँच से ये बीस बार में, यानी कि टाइम बराबर बीस, बीस ईयर, यानी कि बीस साल में ये बराबर हो जाएगा। बोल रहा छः वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन की तीस परसेंट के बराबर बराबर है, तब ब्याज और मूलधन कितने समय बाद बराबर होंगे, तो बीस साल के बाद बराबर होगा, यही आंसर होगा।